हेलो दोस्तों, DrishtiPCS चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम यहाँ पर उत्तराखंड से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण खबरें रही हैं बीते सप्ताह में, महत्वपूर्ण खबरों के अलावा उससे क्या प्रश्न बनाए जा सकते हैं, कुछ संभावित प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। मेरा नाम है हिमांशु। चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं। UKPSC current update. पहला सवाल देखें तो राज्य में शैलेश मटियानी पुरस्कार दिए जा रहे हैं, तो किस क्षेत्र में दिए जाते हैं पूछा गया है। Shailesh Matiyani पुरस्कार, ऑप्शन है शिक्षा, खेल, साहित्य या फिर विज्ञान। तो Shailesh Matiyani पुरस्कार शिक्षा के क्षेत्र से संबंधित हैं और इस साल 2021 के लिए ये पुरस्कार ये पुरस्कार दिए जा रहे हैं। इस बार लगभग 18 लोगों को ये पुरस्कार दिए जाएंगे, जिसमें से कि 13 पुरस्कार प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में और 4 पुरस्कार माध्यमिक शिक्षा के क्षेत्र में, वहीं एक पुरस्कार प्रशिक्षण संस्थान के स्तर पर दिया जाएगा। तो कुल 18 पुरस्कार इस बार दिए जाएंगे और अलग-अलग लोगों के नाम इसमें शामिल किए गए हैं अलग-अलग क्षेत्रों से। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, यानी शिक्षा के क्षेत्र से Shailesh Matiyani पुरस्कार का संबंध है। चलिए अगला सवाल, हाल ही में आईएफएस अधिकारी Alok Amitabh Dimri को brunei का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। तो Alok Amitabh Dimri जी brunei के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं। चूंकि उत्तराखंड से आते हैं इसलिए हमें बताना है कि किस जिले से संबंधित हैं। ऑप्शन है चंपावत, बागेश्वर, चमोली या फिर हरिद्वार। तो ये आते हैं चमोली, चमोली जिले से, चमोली जिले के एक गांव से। तो उनके गांव का नाम है डिमर गांव और आईएफएस अधिकारी हैं, चूंकि उत्तराखंड राज्य से आते हैं और brunei में इनको नियुक्त किया गया है, इस लिहाज से एक खबर राज्य के संदर्भ में महत्वपूर्ण हो जाती है। इसके अलावा पहले वे किर्गिस्तान में राजदूत की जिम्मेदारी निभा रहे थे। 1998 बैच के आईएफएस अधिकारी हैं और 2018 में इन्हें किर्गिस्तान के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया था। उससे पहले विदेश मंत्रालय में ज्वाइंट सेक्रेटरी के पद पर कार्य कर रहे थे। तो इन्होंने जब नियुक्ति हुई उसके बाद राष्ट्रपति जी से मुलाकात की और अगर इनसे संबंधित कोई सवाल बने तो आपको इसका जवाब पता हो। ऑप्शन सी यानी चमोली जिले से आते हैं। चलिए अगला सवाल, श्री बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति का वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए लगभग कितने करोड़ रुपए का budget पारित किया गया है? तो Badrinath-Kedarnath जो मंदिर है उत्तराखंड के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, पर्यटन के लिहाज से, धार्मिक स्थल के लिहाज से। budget उसका इस साल पारित किया गया है 2022-23 के लिए कितने करोड़ का है? 50 करोड़, 67 करोड़, 70 करोड़ या फिर 100 करोड़। तो इस बार का budget रखा गया है 67 करोड़ रुपए का और इसके तहत 2022-23 के लिए जो खर्च किया जाना है उसका प्रस्ताव दिया गया है। और budget के अंतर्गत जो बद्रीनाथ अधिष्ठान है उसके लिए लगभग चौंतीस करोड़ चवालीस लाख रुपए निर्धारित किए गए हैं और और जो केदारनाथ प्रतिष्ठान है उसके लिए बत्तीस करोड़ अठहत्तर लाख के आसपास कुछ budget budget सैंक्शन किया गया है। प्रमुख उद्देश्य ये है कि कोविड नाइन्टीन के बाद जो पर्यटन में या धार्मिक स्थल में जो यात्रीगण हैं उनके यात्रा में जो गिरावट आई थी उसको कैसे वापस से बढ़ाया जाए। इसके अलावा मंदिर परिसर की सुविधाओं को यात्रियों के लिए कैसे और बेहतर किया जाए। चिकित्सा सुविधाएं हो सकती हैं, आवागमन की सुविधाएं हो सकती हैं, उनके ठहरने की व्यवस्था, भोजन की व्यवस्था और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें जोड़ करके इस व्यय को इस तरह से प्रस्तावित किया गया है। तो हमसे पूछा गया है कितने करोड़ का budget है, तो budget है सड़सठ करोड़ रुपए का और ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला सवाल, हाल ही में भारतीय पर्वतीय महासभा की दिल्ली एनसीआर इकाई का गठन किया गया है। इसके अध्यक्ष पूछा गया है कौन है? ऑप्शन है डूरंग सिंह नेगी, धर्मेंद्र सिंह कंडारी, नवीन बिष्ट या फिर डॉक्टर स्वाति भंडार। तो हाल ही में इसकी एक बैठक संपन्न हुई है दिल्ली एनसीआर क्षेत्र के अंतर्गत, जिसमें डूरंग सिंह नेगी जी को अध्यक्ष बनाया गया है। डूरंग सिंह नेगी जी अध्यक्ष पद पर नियुक्त हुए हैं, वहीं सचिव पद पर नियुक्ति की गई है धर्मेंद्र सिंह कंडारी जी की। एक महत्वपूर्ण बात यह है जानने की कि जो भारतीय पर्वतीय महासभा है ये पर्वतीय समाज की एक राष्ट्रीय संस्था है जिसके अंतर्गत कई सारी शाखाएं पूरे देश में संचालित की जाती हैं और उसमें पर्वतीय क्षेत्र से आने वाले कई सारे लोग इसके सदस्य हैं। ठीक, तो इस बार इसके अध्यक्ष बने हैं ऑप्शन ए यानी डूरंग सिंह नेगी। चलिए अगला सवाल, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने Divya Prem seva mission के रजत जयंती समारोह को संबोधित किया है। तो सवाल बनता है कि ये कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है उत्तरकाशी, देहरादून, रुद्रप्रयाग या फिर हरिद्वार। तो राष्ट्रपति जी ने हरिद्वार स्थित Divya Prem seva mission के रजत जयंती समारोह को संबोधित किया है, यानी कि 25 वर्ष पूरे हो गए हैं इस संस्था के। तो मानव समाज की सेवा के अंतर्गत इस संस्था का एक उल्लेखनीय योगदान है, खासकर कुष्ठ रोगियों के लिए। तो राष्ट्रपति जी ने भी इस संबंध में कुछ प्रमुख बातें कही हैं कि जैसे कुष्ठ रोगियों को लेकर के जो समाज के बीच में अछूत वाली स्थिति या अछूत वाली भावना बनी हुई है उसको दूर किया जाना बहुत ज़रूरी है। ऐसे में यह जो संस्था है अपने आप में बहुत बेहतरीन कार्य कर रही है। ठीक, तो इस सवाल का जो सही जवाब है ऑप्शन डी यानी हरिद्वार। चलिए अगला सवाल, उत्तराखंड इंटेलिजेंस का नया चीफ किसे नियुक्त किया गया है? तो ऐसी नियुक्तियां जो वन लाइनर होती हैं लेकिन जानना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है राज्य विशेष के संदर्भ में। ऑप्शन है रमेश कुमार, संजय गुंज्याल, AP Anshuman या फिर राकेश गौतम। तो AP Anshuman जी को नया इंटेलिजेंस चीफ नियुक्त किया गया है।
और ये एक वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी हैं। इसके अलावा इन्होंने स्थान लिया है एडीजी संजय गुंजियाल का और उसके बाद अब ये शासनादेश आ गया है और अब ये अपना कार्यभार संभालेंगे। यानी इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी AP Anshuman. अगला सवाल, प्रतिष्ठित लकड़ी का पुल gartang gali कहाँ स्थित है? ऑप्शन है उत्तरकाशी, मसूरी, नैनीताल या फिर पिथौरागढ़। तो gartang gali अपने आप में बहुत ही प्रसिद्ध पुल रहा है काफ़ी पहले के समय से। दो बातें यहाँ पर स्पष्ट हैं। पहली बात कि लगभग एक साल के बाद गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान यानी गंगोत्री नेशनल पार्क को एक अप्रैल यानी कल से वापस से पर्यटकों के लिए खोल दिया जाएगा। इसकी ऑनलाइन और ऑफलाइन बुकिंग शुरू हो गई है। इसी के संदर्भ में जो लकड़ी का पुल है gartang gali, इसको भी कल से ही खोला जा रहा है। इस वजह से ये चर्चा में है। तो अगर इस गंगोत्री नेशनल पार्क की बात करें तो कई सारे जैव विविधता से संपन्न ये पार्क है, टूरिस्ट के लिए बहुत ज़्यादा आकर्षक है। बर्फबारी यहाँ की प्रसिद्ध स्थितियों में से एक चीज़ है। इसके अलावा कई सारे जीव जंतु, ट्रैकिंग, हाइकिंग, ये सारी चीज़ें यहाँ पर की जाती हैं। अब जो gartang gali नामक ये पुल की बात हम कर रहे हैं, ये काफ़ी इसका प्राचीन महत्व है। तो इस पुल को वापस से मरम्मत मरम्मत करके इसकी इसको पर्यटकों के लिए खोल दिया गया है। एक समय था जब भारत और तिब्बत के बीच में एक व्यापारिक मार्ग के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता था और एक प्रमुख जनजाति जो इससे खासकर संबंधित बताई गई है वो है भोटिया जनजाति। तो भोटिया जनजाति के लोग अपने याक और जानवरों को लेकर के व्यापार करते थे एक दूसरे स्थानों के अंतर्गत। उसके बाद से काफ़ी समय बाद इस पुल को वापस से बेहतर किया गया है और लोगों को देखने के लिए इसको खोल दिया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी उत्तरकाशी में यह मौजूद है। अगला सवाल, वर्तमान में प्रदेश के कितने रूटों पर हेली सेवाएं संचालित की जा रही हैं? ऑप्शन है पंद्रह, बाईस, तीस या फिर चौंतीस। तो बाईस ऐसे रूट हैं जहां पर ऐसी हेली सेवाएं संचालित की जा रही हैं, खासकर कि जो टूरिस्ट आते हैं उनको बाई सड़क ना जाना पड़े, सड़क का मार्ग बहुत लंबा होता है और उनका समय ज़्यादा लग जाता है। इस लिहाज से यहाँ पर जो सेवाएं हैं वे संचालित की जा रही हैं। और उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत उत्तराखंड राज्य को सक्रिय रूप से हेली सेवाओं का विस्तार करने संबंधी पुरस्कार भी दिया गया है। तो यहाँ पर आप इसकी कुछ और जानकारी देख सकते हैं। जो सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं यूनियन के लेवल पर माननीय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, उन्होंने ये पुरस्कार यहाँ के जो सचिव है उनको सौंपा है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी बाईस। अगला सवाल, देश का हाई एल्टीट्यूड बेरी फार्म कहाँ पर बनाया जाएगा? ऑप्शन है अल्मोड़ा, देहरादून, पौड़ी गढ़वाल या फिर नैनीताल। तो सवाल में एक बार फिर से ध्यान से देखिएगा, देश का यानी देश के लेवल पर बात है और राज्य की यहाँ पर जमीन में बनाया जाएगा, इसलिए ये और महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे लिए। तो ये बनेगा नैनीताल में।
तो रामगढ़ के निकट सतबुंगा और मोतिया पाथर स्थानों पर इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की जानी है और इस फार्म में बेरी, रसबेरी और ब्लैकबेरी आदि जैसे फलों के पौधों को उगाकर जो छोटे काश्तकार हैं, किसान हैं, उनको दिया जाएगा कि ताकि इसकी खेती को बढ़ाया जा सके। अभी भारत में जो बेरी, बेरीज से संबंधित फल है उनकी व्यावसायिक खेती नहीं होती है, केवल कुछ स्थानों पर ही इनको सीमित रूप से उगाया जाता है, जैसे कश्मीर के कुछ हिस्सों में। तो हम क्या करते हैं, इसका इंपोर्ट करते हैं कहाँ से? अमेरिका से, यूरोप से और मध्य एशिया से। ऐसे में ये सुझाव अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है कि भारत के अंतर्गत जो क्षेत्र इसको उपजाने में सक्षम हो सकते हैं वहाँ पर इनकी शुरुआत कर दी जाए। इसके अलावा जो ब्लूबेरी की बात है, ब्लूबेरी के कुछ संदर्भ में बात करें तो ब्लूबेरी को एक बेहतर एंटीऑक्सीडेंट के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा कैंसर जैसी बीमारियों के इलाज में भी या फिर कैंसर जैसी बीमारियों को कम करने में इसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इसके अलावा ब्लूबेरी के अन्य बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक गुण देखे जाते हैं, जैसे सरदर्द होना, सरदर्द की समस्या को दूर करना, वजन कम करना और भी बहुत सारी चीज़ें, जिस वजह से अमेरिका जैसे देशों में इसका बहुत ज़्यादा सेवन किया जाता है। तो इस लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है भारत के लिए भी कि हम इसे अपनाएं और ख़ासकर इसकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। 800 से 2500 रुपये प्रति किलो के हिसाब से इसकी कीमत भी देखी जा रही है। तो हमारे लिए इसे उपजाना किसानों के लिए एक बेहतर मौका होगा, किसानों की आय बढ़ाने से संबंधित भी। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या है? ऑप्शन डी यानी nainital. चलिए अगला सवाल, राज्य की लोक नृत्य कलाओं के तहत निम्न में से कौन सा नृत्य विवाहित लड़कियों द्वारा पहली बार मायके आने पर किया जाता है? तो राज्य की जो भी विशेष रूप से नृत्य कलाएं हैं उनके संदर्भ में एक प्रश्न बनाया गया है। ऑप्शन है सरों, पौना, हारुल या फिर थडिया। तो ये जो नृत्य है कि पहली बार जब कोई लड़की मायके आती है तो ये संबंधित है थडिया नृत्य से। अभी हम बाकियों की भी बात कर लेंगे। तो थडिया नृत्य की बात करें तो ये गढ़वाल क्षेत्र में बसंत पंचमी से बिखोत तक विवाहित लड़कियों द्वारा घर के थाड, जिसे आंगन कहते हैं, आंगन को थाड भी कहते हैं, या फिर चौक में गीत गाए जाते हैं और नृत्य किए जाते हैं। तो जब अक्सर पहली बार विवाहित लड़की अपने मायके आती है तो ये नृत्य किया जाता है। अगला है सरो नृत्य। ये गढ़वाल क्षेत्र का ढोल के साथ किए जाने वाला एक युद्ध गीत नृत्य है, ठीक। और यह नृत्य जो है टिहरी और उत्तरकाशी में प्रचलित है। बात करें पौड़ा नृत्य की तो ये भोटिया जनजाति का नृत्य है और इसे सरो नृत्य की ही एक शैली कहा जाता है, यानी कि दोनों नृत्य विवाह के अवसर पर मनोरंजन के लिए किए जाते हैं। एक और नृत्य की बात की थी हारुल नृत्य, हारुल नृत्य की, तो ये जौनसारी जनजातियों द्वारा किया जाता है इसकी विषय वस्तु जो है पांडवों के जीवन पर आधारित है और एक सबसे बड़ी बात कि इस नृत्य के समय रमतुला नामक वाद्य यंत्र अनिवार्य रूप से बजाया जाता है। तो ये एक स्टेटमेंट महत्वपूर्ण है कि अगर ये बात लिख करके दे दे कि ऐसा कौन सा नृत्य है जिसमें रमतुला नामक वाद्य यंत्र अनिवार्य रूप से बजाया जाता है, तो इसका आप हारुल नृत्य का नाम याद रखिएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब था ऑप्शन डी यानी थड़िया। तो आज के सेशन को इन्हीं प्रश्नों के साथ हम विराम देते हैं। आप इन प्रश्नों का एक बार फिर से रिवीजन कीजिए, इनको अपने अभ्यास में शामिल कीजिए। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ नए सवालों और खबरों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए। शुक्रिया।